Hello students, welcome to my YouTube channel. इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं about NEET 21 examination day. That means आपका क्या टाइमिंग होना चाहिए, क्या ड्रेस कोड होना चाहिए, क्या चीज़ें आपको लेके जानी है, dos and don'ts on the NEET examination. सबसे पहले हम बात करेंगे ड्रेस कोड के बारे में। तो NEET 21 का जो ड्रेस कोड है इसके बारे में सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस मेरे पास आए। Most of the students they are asking me about the dress code only. तो ड्रेस कोड में सबसे पहले तो ये है कि जो भी कैंडिडेट्स कल्चरल कस्टमरी ड्रेस पहनेंगे, है ना, जैसे अगर बुर्का है या कोई भी आपके कल्चर से रिलेटेड ड्रेस है, कस्टम से रिलेटेड ड्रेस है, उन्हें एग्जामिनेशन हॉल एक घंटे पहले और पहले जो भी लास्ट रिपोर्टिंग टाइम है जो आपका 1:30 है उससे एक घंटे पहले रिपोर्ट करना है, दैट इज़ 12:30 पे रिपोर्ट करना है। और लॉन्ग स्लीव्स के कपड़े नहीं होना चाहिए, स्लिपर और सैंडल्स पहन सकते हैं, लो हील्स परमिटेड है, शूज़ परमिटेड नहीं है, हाई हील्स परमिटेड नहीं है। ऐसा सब कुछ एनटीए ने लिखा है, लेकिन मैं आपको और डिटेल में बताना चाहती हूँ कि क्या आप पहन सकते हैं, क्या नहीं पहन सकते on the basis of the previous year experiences. पिछले कुछ सालों से फ्रिस्किंग कर रहे हैं एनटीए बिफोर द एग्जामिनेशन, तो उससे रिलेटेड जो न्यूज़ है और बच्चों के जो एक्सपीरियंस है उन सभी को इंक्लूड करा है मैंने, और आप लोगों के लिए एक परफेक्ट ड्रेस प्लान बनाया है कि आप ये ये पहन सकते हैं, ये ये अलाउड नहीं है। हम किसी भी टाइप का रिस्क नहीं रहेंगे क्योंकि वो एक एक्स्ट्रा टेंशन क्रिएट करता है Examination Day पे। तो बेटर है कि हम ऐसे कपड़े पहने जिस पे किसी को भी कोई प्रॉब्लम ना हो या कोई भी क्वेश्चन मार्क रेज ना हो। तो चलिए बात करते हैं। सबसे पहले तो no ornaments for the boys as well as girls. कोई भी रिंग, ब्रेसलेट, नेकलेस और हाँ रिंग्स हैं, ईयर रिंग्स हैं, नोज़ रिंग्स हैं, कुछ पियर्सिंग में रिंग्स हैं, कुछ भी अलाउड नहीं है। दूसरा, हेयर बैंड्स या हेयर क्लिप्स अलाउड नहीं है। तो जो हेयर बैंड्स होते हैं ना, कलरफुल है या स्पेशली उस पर कुछ बना है, तो हेयर बैंड्स तो बिल्कुल ही अलाउड नहीं है। हेयर क्लिप्स होती हैं मेटल की, प्लास्टिक की, दे आर नॉट अलाउड। तो फिर गर्ल्स कैसे जाएंगी, कैसे आप अपने बालों को अरेंज करके जाएंगी? तो अगर आपके शॉर्ट हेयर है तो you can keep open hair. बाकी अगर पोनी, आपके बाल बड़े हैं तो आप पोनी टेल बनाकर, चोटी बनाकर, ब्रेडिंग करके जा सकते हैं। पर जो आप रबर बैंड यूज़ करेंगे तो आपकी पोनी टेल को टाई करने के लिए, वो बहुत नॉर्मल होना चाहिए, प्लेन होना चाहिए, उसमें कोई भी मेटल नहीं होना चाहिए। देन जो 3/4 और फुल स्लीव्स के कपड़े अलाउड नहीं है, है ना, जो यहाँ तक का जो आपके अगर क्लोथ्स हैं for boys as well as girls या फुल स्लीव्स हैं तो वो अलाउड नहीं है।
बहुत ज़्यादा अगर बटन्स है, अगर आप शर्ट पहन के जाओगे उसमें आपको बटन्स मिलेंगे या कोई बड़े बड़े बटन्स हैं, ये अलाउड नहीं है। डिज़ाइन है, फ्रिल्स बनी हुई है, बहुत सारी डिज़ाइंस हैं, कुछ लिखा हुआ है शर्ट पे, टी शर्ट पे बहुत ज़्यादा, तो वो अलाउड नहीं है। बड़ी बड़ी पॉकेट्स अलाउड नहीं है कि चार पांच पॉकेट्स हैं आपके ट्राउज़र में, बड़ी बड़ी पॉकेट्स है, they are not allowed. No jeans is allowed, jeans नहीं पहन के जाना है, डेनिम नहीं पहन के जाना है, टाइट ट्राउज़र्स पहन के नहीं जाना है। आपके ट्राउज़र में या आपकी जीन्स में ज़िप नहीं होना चाहिए, मतलब कोई भी मेटलिक आइटम नहीं होना चाहिए, क्योंकि जब भी मेटलिक डिटेक्टर से आप चेक होंगे तो मेटल आपकी बॉडी में कहीं नहीं मिलना चाहिए। शूज़ नहीं पहनना है, आपके पैर फुल्ली कवर्ड नहीं होना चाहिए, बेलीज नहीं पहननी है जो कवर करती है, हील्स नहीं पहनना है, क्रॉक्स नहीं पहनना है। तो पहनना क्या है? स्लिपर्स पहनना है जिसमें पैर आपका ओपन है, नॉर्मल फ्लिप फ्लॉप्स पहनना है। सॉक्स पहन के नहीं जाएंगे आप। लेगिंग्स के बारे में ऐसा कहीं लिखा नहीं है कि नहीं पहनना है, पर जस्ट because वो मतलब स्किन से टच रहती है, टाइट रहती है और एनटीए लिखता है लूज़ कपड़े पहनो, इसीलिए लेगिंग्स को अवॉइड करो। तो इसके जगह क्या पहन सकते हैं ये मैं आपको बिल्कुल बताऊंगी। मेटल हुक की ब्रा अवॉइड करें, prefer a sports bra, this is for women, है ना, कि जो ब्रा होगी उसमें मेटल हुक्स नहीं होना चाहिए। और पिछले कुछ सेंटर्स में जहाँ फ्रिस्किंग हुई थी वहाँ पर ये इशू हुआ था कि उन्होंने इस पर ऑब्जेक्शन लिया था। कॉलर अवॉइड करनी है, जो आपका शर्ट है, टी शर्ट है, उसमें कॉलर्स नहीं होनी चाहिए। एक राउंड नेक का या वी शेप का नेक होगा तो that is better. Temporary tattoos हैं तो मत, मतलब उसको रिमूव करके ही जाओ, टेम्प्रेरी टैटूज़ लेकर मत जाओ। और वैसे भी नीट है तो I expect कि कोई मेहंदी लगाकर ऐसे आप लोग नहीं जा रहे हैं, क्योंकि थंब इम्प्रेशन वगैरह भी होता है, तो टैटूज़ और मेहंदी को अवॉइड करना है। बेल्ट पहन के नहीं जाना है तो ऐसा ही लोअर पहनना जिसमें आपको बेल्ट की ज़रूरत ना पड़े और आप कंफर्टेबली उसे वेयर कर पाएँ। दुपट्टा अलाउड नहीं है, स्कार्फ अलाउड नहीं है, कुर्ता पजामा अलाउड नहीं है। बात आती है स्पेक्स की और लेंस की, तो lenses are allowed, sun glasses allowed नहीं है। स्पेक्स अलाउड है, लेकिन आपके पास अगर ऐसा स्पेक्स है जिसमें मेटल है तो आप उसको अवॉइड कर सकते हैं, आप नॉर्मल स्पेक्स पहन लीजिए। पर अगर अभी आपके पास कोई और ऑप्शन नहीं है उस स्पेक्स के अलावा तो आप पहन के जा सकते हैं, वो लोग चेक करके आपको दे देंगे, then you can wear that specs. अब बात करते हैं क्या क्या बार्ड आइटम्स हैं। तो बेसा बेटा बेसिकली कुछ भी नहीं ले जाना है, है ना। एक एक चीज़ का मैं नाम लूँगी कि आपको कोई पेपर नहीं ले जाना है, pencil, eraser, pen drive, calculator, log table, scale, writing pad आप नहीं ले जा सकते हैं, mobile phone, Bluetooth, earphone, microphones, pager, health band, nothing is allowed. अपना वॉलेट लेके नहीं जा सकते हैं, goggles, handbags, belt, cap, wrist watch, ornaments, metallic items.
फूड आइटम्स वगैरह भी अलाउड नहीं है, वाटर बॉटल अलाउड नहीं है। अगर someone is suffering from a medical reason और उन्हें फूड आइटम की बहुत रिक्वायरमेंट है तो उनके फिर अलग से अवेलेबल करवाएंगे, बाकी नॉर्मली नहीं अलाउड है। Microchip, camera, Bluetooth, nothing is allowed. ये कोई भी चीज़ आपको लेके नहीं जाना है। तो फिर आपको लेकर क्या जाना है ये मैं आपको बताती हूँ। तो आपको लेकर जाना है एक एडमिट कार्ड जो आपका चार या पार पाँच पेज का डाउनलोड हो रहा है, उसमें एक फ़ोटो आपका जो रहेगा पासपोर्ट साइज़ वो स्टिक करके ले जाना है और उसके अलावा एक और फोटोग्राफ लेकर जाना है। ये दोनों फोटोग्राफ्स एग्जैक्टली वही होने चाहिए जो आपने नीट एप्लीकेशन फॉर्म में फिल किए थे। फिर एडमिट कार्ड के साथ ही एक पोस्ट कार्ड प्रोफॉर्मा निकला था, उसमें post card size photograph stick करके ले जाना है। आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं जहां मैंने बात करी है इसके पहले वाला वीडियो कि आपको एडमिट कार्ड में डिटेल्स कैसे और क्या फिल करनी है। तो एडमिट कार्ड हो गया, पोस्ट कार्ड प्रोफॉर्मा हो गया, पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ हो गया। आपको एक ओरिजिनल आईडी प्रूफ ले जाना है, that is Aadhaar card, PAN card, driving licence, twelfth का एडमिट कार्ड। ग्लव्स मैंडेटरी नहीं है, ऐसा नहीं है कि ग्लव्स के बिना एंट्री नहीं मिलेगी, पर जो सर्जिकल ग्लव्स आते हैं अगर आप वो पहन के जाएंगे तो that would be better. और मास्क आप पहन के जाएंगे पर वहाँ पर सेंटर पर आपको नया मास्क मिलेगा, that is N ninety five, ऐसा एन टी ए ने लिखा है। आप सैनिटाइज़र ले जा सकते हैं, बॉटल ट्रांसपेरेंट होना चाहिए, सैनिटाइज़र की छोटी होना चाहिए। You can even carry a transparent water bottle, ठीक है। और अगर आपके लिए कोई सर्टिफिकेट एप्लीकेबल है तो आप ज़रूर सर्टिफिकेट को ले जाएंगे, ठीक है। अब मैं आपको टाइमिंग्स के बारे में बता देती हूँ जो आपको बिल्कुल भी मिस नहीं करना है। आपका एग्जामिनेशन ट्वेल्थ सितंबर को है, संडे को है। एग्जामिनेशन का टाइम जो है आपका to to five P M है। लास्ट एंट्री एग्जामिनेशन सेंटर पे वन थर्टी है। वन थर्टी के बाद आपको वन थर्टी वन पे भी सेंटर के अंदर जाना अलाउड नहीं करेंगे। तो मेरा तो आपको एक ही सजेशन रहेगा कि ट्वेल्व थर्टी तक तो आप एग्जामिनेशन सेंटर पर बिल्कुल पहुंच जाएं और एक दिन पहले अपना एग्जामिनेशन सेंटर होए तो फिजिकली विजिट करके चेक कर लें। वन थर्टी के बाद अलाउड नहीं है, आप पहले ही आ जाएंगे तो आपको वन फिफ्टीन तक सेंटर में बैठने दिया जाएगा। इसके पहले आपकी फ्रिस्किंग हो चुकी होगी। वन थर्टी से वन फोर्टी फाइव के बीच में आपको इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस दिए जाएंगे, आपके एडमिट कार्ड चेक करे जाएंगे बाय the invigilator. फिर आपको वन फोर्टी फाइव पे टेस्ट बुकलेट डिस्ट्रीब्यूट की जाएगी, पर ये आपको ओपन नहीं करनी है अभी। इसमें आपको जो भी डिटेल्स मांगी है टेस्ट बुकलेट पे, you will have to fill that. Test कब शुरू हो जाएगा? टेस्ट एग्जैक्टली दो बजे शुरू हो जाएगा, टू टू फाइव आपका टेस्ट रहेगा।
पेन और जो एन नाइन्टी फाइव मास्क है वो एन टी ए प्रोवाइड करेगी और पेन और एन नाइन्टी फाइव मास्क बिल्कुल प्रोवाइड होगा। अगर आप वाटर बॉटल नहीं ले जाते हैं तो आपको बिल्कुल पानी भी वहीं पर मिल जाएगा, तो उसका कोई भी इशू नहीं है। पर ड्रेस कोड के लिए थोड़ा जो बताया गया है उसको प्लीज़ ध्यान में रखना। वहाँ पर कुछ भी अननेसेसरी टेंशन क्रिएट नहीं होना चाहिए एग्ज़ाम के पहले। मैं आपको बता देती हूँ कि आप पहन क्या सकते हैं, क्या बेस्ट रहेगा। आप ऐसी एक टी शर्ट पहन लीजिए नॉर्मल, ठीक है, जो हाफ स्लीव्स हैं, ठीक है, राउंड नेक है, एक ही कलर की है, इस पर ज़्यादा कुछ लिखा ना हो, ऐसी टी शर्ट ले लो एक, और एक लोअर पहन लो जो आप घर पे पहनते हो। लोअर लूज़ होना चाहिए, लोअर में कुछ भी मेटलिक नहीं होना चाहिए, और नॉर्मल स्लिपर पहन के आप लोग एग्जामिनेशन में चले जाओ। This is the best dress code. जितना सिंपल जाओगे उतना बढ़िया रहेगा। तो ये सारी चीज़ों को फॉलो करना, and I really wish this video is helpful for you. अगर आपको आज का वीडियो बढ़िया लगा है तो don't forget to subscribe the channel और अपने सभी फ्रेंड्स से शेयर कर लो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram ग्रुप का लिंक है, इसे सब्सक्राइब कर लो। All the information related to NEET is updated on that Telegram channel and you can also follow me on Instagram. Link description box में दी गई है। Thank you.